हेलो बच्चों, नमस्कार। आज की जो अपनी क्लास है object oriented using C plus plus paper code two zero five BCA part second examination 2019 का अपन सोल्ड पेपर देखेंगे। इससे पहले वाली क्लास में अपन 10 क्वेश्चन से शॉर्ट आंसर टाइप के क्वेश्चन का डिस्कस अपन कर चुके। आज जो अपन डिस्कस करेंगे सॉल्यूशन पार्ट सेकंड, पेपर के अंदर जो पार्ट सेकंड है उसका सॉल्यूशन देखेंगे, जिसके अंतर्गत अपने पाँच क्वेश्चन आते हैं। पाँच क्वेश्चन है ना, ईच क्वेश्चन आपका फोर मार्क्स का, फोर मार्क्स का होगा। टोटल ट्वेंटी मार्क्स का एक क्वेश्चन आता है, हर यूनिट का एक क्वेश्चन होता है। तो इसमें अपन पहला क्वेश्चन देखते हैं, explain various storage classes in C plus plus with suitable example. तो यहाँ पे अपन को डिफरेंट टाइप की स्टोरेज क्लासेस के बारे में एक्सप्लेनेशन देना है, विद एग्जाम्पल यहाँ बताना है। तो सबसे पहले तो अपन देखें कि स्टोरेज क्लासेस होती क्या है। तो आप स्टोरेज का मतलब तो समझ ही गए कि अपन जब प्रोग्रामिंग में है ना, प्रोग्राम यूज करेंगे, प्रोग्राम है ना, अब जब अपन बनाएंगे तो प्रोग्राम्स को जब एग्जीक्यूट करेंगे तो डेटा चाहिए। तो डेटा, डेटा क्या होता है, वेरिएबल्स में अपन डेटा को स्टोर करते हैं। तो स्टोरेज है ना डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी के हो सकते हैं अपन, कि अपन मेमोरी में है ना डेटा का पूरा कलेक्शन रखते हैं, तो पूरा डेटा का कलेक्शन स्टोरेज यानी वेरिएबल्स के अंदर होता है। तो वेरिएबल कंटेनर्स होता है डेटा वैल्यूज का। तो अपन वेरिएबल्स को कैसे है ना क्रिएट करें मेमोरी में, उनका है ना किस किस अपन ऐसे अलग अलग लोकेशन हो सकती है मेमोरी में, तो उसको अपन है ना कैसे प्रेजेंट करें, उनकी एक्सेसिबिलिटी क्या होगी, उनका स्कोप क्या होगा, उनका उनकी लाइफ टाइम क्या होगी। क्योंकि जब अपन प्रोग्रामिंग यूज करते हैं तो प्रोग्राम्स में फंक्शंस भी आते हैं, प्रोग्राम्स में कई सारे ब्लॉक्स भी बनते हैं, प्रोग्राम्स के अंदर अपन कई सारे मॉड्यूल्स को भी यूज करते हैं, प्रोग्राम्स के अंदर अपन है ना कोई नेस्टेड अपन ब्लॉक्स भी बना के काम में लेते हैं। तो अपन डेटाज का जब क्रिएट करते हैं, डेटाज या वेरिएबल्स अपन जब क्रिएट करते हैं या फंक्शंस को भी अपन है ना डिफाइन करते हैं, तो उनका क्या स्कोप रहेगा अपन को यहाँ डिस्कस करना है। कई बार अपन रियल लाइफ में भी अपन अपन देखते हैं तो कई बार अपन वैल्यूज को, जैसे होता है ना कि कई वैल्यूज ऐसे होती है जो अपने पूरे मस्तिष्क में परमानेंट है ना स्टोरेज में रहती है। कई वैल्यू ऐसे होती है जो अपन सेकेंडरी स्टोरेज में एक्सटर्नल स्टोरेज डिवाइस का यूज करते हुए उसमें स्टोर कर लेते हैं। कई वैल्यू ऐसे होती है तो अपनी एक, एक बाउंड्री लाइन होती है तो उसके अंदर होती है। कई स्टोरेज ऐसे होता है तो अपने जो बाउंड्री के आउटसाइड स्टोरेज होता है। तो सिमिलर वैसे के वैसे कंप्यूटर में वेरिएबल्स फंक्शंस जब अपन क्रिएट करते हैं तो उनका अलग-अलग स्कोप हो सकता है। कि एक तो होता है ना कि वैल्यू सेम क्रिएट हुई और एक पर्टिकुलर ब्लॉक के अंदर ही उसका एक लाइफ टाइम होती है, जैसे अपन ब्लॉक को स्किप करेंगे एग्जिट होंगे तो पूरा डेटा लॉस्ट हो जाए। कहीं अपन स्टोरेज ऐसे क्रिएट करें जो एक्सटर्नल टाइप का बना दे और पूरे मॉड्यूल्स में वो काम में ले ले अपन। तो ऐसे अपने पास डिफरेंट डिफरेंट टाइप के स्टोरेज होते हैं अपने पास। तो यहाँ कौन कौन से स्टोरेज होते हैं, कौन कौन सी क्लासेस होती है स्टोरेज की, वो यहाँ पे डिस्कस करेंगे अपन। तो स्टोरेज क्लासेस क्या होती है, सबसे पहले तो स्टोरेज क्लासेस की मीनिंग देखिए अपन। तो storage classes are used to describe the features of a variable functions. Storage classes का जो अपन उपयोग करते हैं तो वेरिएबल्स की है ना, फंक्शंस के जो भी फीचर्स है यानी कि विशेषता है, इसको ये वर्णित करती है स्टोरेज क्लास कि वेरिएबल्स और फंक्शंस की जो विशेषता है उसको वर्णित करेगी, डिस्क्राइब करती है स्टोरेज क्लासेस। तो these features basically include the scope. अब फीचर्स में क्या क्या आता है, तो एक तो हो गया आपका स्कोप हो गया, एक विजिबिलिटी हो गया, एक है ना लाइफ टाइम हो गया। तीन तरह का अपन वेरिएबल्स का स्कोप लेके काम करते हैं, है ना, मतलब फीचर्स लेके काम करते हैं अपन। एक तो फीचर्स में क्या इंक्लूड होगा, स्कोप है ना, विजिबिलिटी, लाइफ टाइम, कि वेरिएबल की कितनी लाइफ रहेगी, वेरिएबल <clears throat> हिडन रहेगा या वेरिएबल को अपन एक्सेस कर पाएंगे या अपने है ना आउटर यूजर के लिए वो मान लो नॉट एक्सेसिबल है, तो इस तरह का उसका विजिबिलिटी एरिया होगा। उसका एक स्कोप होगा कि पर्टिकुलर फंक्शंस के अंदर क्या स्कोप है ना, पूरे एंटायर प्रोग्राम के लिए स्कोप होगा या अदर मॉड्यूल में भी उसका स्कोप होगा। तो ये अपन फीचर्स में तीन तरह की स्टडी स्टडी को इंक्लूड करते हैं अपन। स्कोप करेंगे, विजिबिलिटी करेंगे, लाइफ टाइम करेंगे, which help us to trace the existence of a particular variable during the run time of a program. तो कोई भी पर्टिकुलर वेरिएबल्स होगा तो कोई भी प्रोग्राम्स को अपन रन करेंगे तो उसकी क्या एग्जिस्टेंस है ना, उसका पूरा ट्रेस द एग्जिस्टेंस कर दो कि जिसमें अपन स्कोप है, विजिबिलिटी है, लाइफ टाइम क्या रहेगी उसकी, है ना, एग्जीक्यूशंस के अंतर्गत। तो ये आपका पूरा स्टोरेज क्लासेस में आ जाएगा। To specify the storage class for a variable the following syntax to be followed. कोई भी अपन वेरिएबल्स का स्टोरेज क्लास डिफाइन करेंगे या स्पेसिफाई करेंगे तो क्या सिंटेक्स रहेगा, तो इसका सिंटेक्स रहेगा सिंपल सा। नॉर्मल अपन डिक्लेरेशन सब जानते हैं कि वेरिएबल का declaration C language C plus plus में कैसे करते हैं। तो पहले तो अपन डेटा टाइप लेते हैं, फिर वेरिएबल की पूरी लिस्ट होती है। तो ये इंटीजर वेरिएबल क्रिएट हो गया। फिर अपन ने जैसे मान लो फ्लोट वेरिएबल क्रिएट करना हो तो ये फ्लोट वेरिएबल क्रिएट कर दिया। तो ये तो आपका नॉर्मल है ना विदाउट स्टोरेज क्लासेस के है। तो अगर अपन कोई भी स्टोरेज क्लासेस को या मेंशन नहीं किया हुआ तो ये बाय डिफ़ॉल्ट है ना ये ऑटो लेके चलेगा कि अगर कोई भी स्टोरेज क्लासेस को भी मैं मेंशन नहीं करूं डेटा टाइप के साथ तो बाय डिफ़ॉल्ट ऑटो लेके चलेगा। बाय डिफ़ॉल्ट होता है ऑटो, ऑटो का पूरा नाम हो गया ऑटोमेटिक। तो अपन को कोई भी ये जब डिक्लेरेशन करते हैं इस स्टोरेज क्लासेस को कैसे स्पेसिफाई करते हैं तो इसका आपको सिंटेक्स आना चाहिए। अब सिंटेक्स आप देखोगे तो सिंटेक्स में देखो तो ये सबसे पहले स्टोरेज क्लास का नाम आएगा, फिर वेरिएबल का डेटा टाइप होगा, फिर वेरिएबल का नाम आएगा कि वेरिएबल का क्या स्कोप बनाना चाह रहे हो ना, उसकी विजिबिलिटी कैसे रखना चाह रहे हो या लाइफ टाइम को कैसे है ना यूज करोगे। तो यहाँ पे सबसे पहले स्टोरेज क्लास, फिर वेरिएबल का डेटा टाइप और वेरिएबल का नाम। एक साथ में दो स्टोरेज क्लास को अपन पैरेलल यूज में नहीं ले सकते, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखने का है, तो ये याद रखो। तो स्टोरेज क्लास है ना क्या होती है, कितने प्रकार की होती है। तो स्टोरेज क्लासेस अपन सी प्लस प्लस में पांच प्रकार की स्टोरेज क्लासेस की यहाँ पे स्टडी करते हैं। सी लैंग्वेज में स्टोरेज क्लासेस चार प्रकार की होती है। अब इनके क्या नाम है, कौन से कीवर्ड है जो स्टोरेज क्लासेस के लिए स्पेसिफाई है। तो पहला अपना है ना स्टोरेज क्लास का नाम है ऑटो, दूसरे स्टोरेज क्लास का नाम है रजिस्टर, तीसरी स्टोरेज क्लास का नाम है एक्सटर्नल एक्सटर्न, चौथी स्टोरेज क्लास का नाम है स्टेटिक, पांचवी स्टोरेज क्लास का नाम है म्यूटेबल। तो आपको याद हो जाना चाहिए, पहली ऑटो, दूसरी रजिस्टर, तीसरी एक्सटर्न, चौथी आपकी स्टेटिक और पांचवी म्यूटेबल। अब बाय डिफॉल्ट अपन कुछ भी यूज नहीं करें तो बाय डिफॉल्ट होती है ऑटो। ऑटो का पूरा अर्थ हो गया ऑटोमेटिक। तो जितने भी अपन वेरिएबल्स लेके चलते हैं कोडिंग में, तो अगर स्टोरेज क्लासेस को मेंशन नहीं करें तो बाय डिफॉल्ट है ना ऑटो होती है। ऑटो आपका एज ए लोकल वेरिएबल हो गया, तो ऑटोमेटिक, ऑटो का पूरा अर्थ हो गया ऑटोमेटिक, ऑटो आपका कीवर्ड हो गया। सेकंड स्टोरेज क्लास का नाम है रजिस्टर, कि कुछ वेरिएबल्स अपन को फास्ट एक्सेसिंग करनी हो, बार बार जैसे कई बार रिपीट होते हो, जैसे लूप कंट्रोल वेरिएबल है तो उसका स्टोरेज अपन है ना जनरल नॉर्मल वेरी रैम के अंदर नहीं रख के सीपीयू के रजिस्टर्स में वेरिएबल को क्रिएट कर सकते हैं अपन। तो अगर सीपीयू के वेरिएबल्स, सीपीयू के अंदर वेरिएबल्स को क्रिएट करोगे, वो रजिस्टर्स के अंदर क्रिएट होगा तो फास्ट एक्सेस होगा देन नॉर्मल वेरिएबल के कंपैरिजन में। ऐसे एक्सटर्नल है तो ये जस्ट लाइक ए ग्लोबल टाइप का एक्सेसिंग कर दो, है ना, जहाँ चारों ओर मतलब सभी जगह एंटायर प्लेसेस पे यूज हो जाए, तो वो आपका एक्सटर्नल वेरिएबल होगा। मल्टीपल मॉड्यूल्स में भी वो एक्टिव रहे तो देन वो एक्सटर्नल हो जाता है। Static variable one time create होता है, फिर अपन बार बार अगर उसको रिपीट करें है ना, या बार बार कॉलिंग करें किसी फंक्शंस को, तो वो दोबारा क्रिएट नहीं होगा। इनिशियल वैल्यू बाय जीरो लेके चलता है। म्यूटेबल आपके स्ट्रिंग के लिए होता है पूरा ये। तो अपन इनका अगर पांचों का कंपैरिजन चार्ट देखें तो इनका है ना क्या स्कोप है, क्या लाइफ टाइम है, है ना, क्या उसके है ना उसका विजिबिलिटी है। तो चारों पांचों की अगर अपन स्टडी करें तो अपने पास एक टेबल है, तो इस टेबल के थ्रू आप पूरा इसका ब्रीफ में आंसर डिफाइन कर सकते हो। तो सबसे पहले तो स्टोरेज क्लास है। स्टोरेज क्लास आप सबको है ना याद हो गई। एक तो ऑटोमेटिक होती है, एक्सटर्नल होती है, स्टेटिक होती है, रजिस्टर होती है, म्यूटेबल होती है। तो पांच स्टोरेज क्लास है। इनके जो कीवर्ड अपन यूज करते हैं, ऑटोमेटिक के लिए ऑटो कीवर्ड है, एक्सटर्नल एक्सटर्न कीवर्ड है, एक्सटर्न है ना ये एन है यहाँ पे, स्टैटिक कीवर्ड है, रजिस्टर कीवर्ड है, म्यूटेबल कीवर्ड है। तो ये पांच स्टोरेज क्लास है, पांच कीवर्ड हो गए। अब इनकी लाइफ टाइम क्या होती है, तो ऑटो की जो लाइफ टाइम होती है वो विद इन फंक्शंस पूरा वर्क करेगा, एक्टिव रहेगा, अलाइव रहेगा। जैसे ही फंक्शन से एग्जिट हो जाओगे तो उसका है ना लाइफ फिनिश हो जाती है, वो एज ए डेड हो जाता है, फिर एक्टिव नहीं रहेगा, है ना। एक्सटर्नल वेरिएबल का लाइफ देखें तो ये पूरा होल प्रोग्राम्स में पूरा एक्टिव रहेगा, पूरे सभी जगह ये काम करेगा। प्रोग्राम्स में कितने भी फंक्शंस बना लो, सभी पूरे प्रोग्राम में जब तक वो एग्जीक्यूशंस में जब सभी जगह एक्टिव रहेगा। ऐसे स्टैटिक वेरिएबल भी सभी प्रोग्राम्स में, होल प्रोग्राम्स में एक्टिव लाइफ रहेगा, मतलब लाइफ टाइम रहेगी उसकी। रजिस्टर्स वेरिएबल फंक्शन, फंक्शंस ब्लॉक के अंदर ही एक्टिव रहेगा। म्यूटेबल क्लास के अंदर काम करेगा। जो क्लासेस बना के अपन काम में कर, डिफाइन करते हैं वेरिएबल को, वहाँ पर म्यूटेबल टाइप का है ना ये ले, ले सकते हैं अपन। और विजिबिलिटी है, ऑटोमेटिक जो वेरिएबल्स होते हैं वो, वो वेजे उनकी विजिबिलिटी लोकल होती है। एक्सटर्नल वेरिएबल जो होते हैं उनकी विजिबिलिटी ग्लोबल होती है। ग्लोबल का क्या मतलब है, जो एंटायर प्लेसेस पे एक्टिव रहे, अलाइव रहे, वो ग्लोबल कहलाएगा, सभी जगह काम करने वाला। तो ग्लोबल का मतलब हो गया ना चारों ओर एंटायर प्रोग्राम के अंदर पूरा एक्टिव रहे। तो एक्सटर्नल वेरिएबल का इसको विजिबिलिटी जो होती है ग्लोबल टाइप की होती है। स्टैटिक वेरिएबल लोकल होती है उसकी विजिबिलिटी, रजिस्टर्स वेरिएबल की भी लोकल होती है, म्यूटेबल वेरिएबल की भी लोकल, लोकल होती है। इनिशियल वैल्यू है ना, ऑटोमेटिक ऑटोमेटिक कोई भी वेरिएबल बाय डिफॉल्ट अपन जो डिक्लेरेशन लेके चलते हैं उनमें गार्बेज वैल्यू होती है। कोई भी है ना इंटरनल ऐसे कोई भी वैल्यू एज्यूम करके है ना कोई भी डिस्प्ले में ले सकता है या इनपुट में ले सकता है। तो गार्बेज जो इनपुट गार्बेज आउटपुट है, जो ए, कोई भी वैल्यू एक्सेप्ट कर ले, एनी वैल्यू है ना, डिफाइन इनटू वेरिएबल, वो आपका गार्बेज हो जाता है। फिर वो एक्सटर्नल जो वेरिएबल होता है वो बाय डिफ़ॉल्ट जीरो वैल्यू लेके चलेगा। अगर अपन कोई वैल्यू डिफाइन नहीं करेंगे तो इनिशियल वैल्यू जीरो लेके चलेगा। स्टैटिक जो वेरिएबल होगा वो बाय डिफ़ॉल्ट जीरो से इनिशियल करता है। जैसे अपन एक तो इंटीजर ए कर दे, है ना, एक तो जैसे मैंने इंटीजर ए कर दिया तो ये बाय डिफ़ॉल्ट ऑटो लेके चलेगा। और एक होता है कि मैंने जैसे मान लो यहाँ पे स्टैटिक इंटीजर ए कर दिया, स्टोरेज क्लासेस की हेल्प लेके इंटीजर ए कर दिया, तो ये आपका ना ये जीरो वैल्यू लेके चलेगा। यहाँ ए में गार्बेज वैल्यू रहेगी या ए में जीरो वैल्यू रहेगी। तो static variable as a by default zero value लेके चलता है। रजिस्टर्स वेरिएबल गार्बेज वैल्यू लेके चलेगा। म्यूटेबल वेरिएबल गार्बेज वैल्यू लेगा। कब लेगा? जब अपन कोई वैल्यू असाइन नहीं करे। तो ये आपको है ना पूरा ये टेबल्स अगर याद है तो इजी वे में आप है ना आंसर दे सकते हो। इजी वे में आपका आंसर है ना दे सकते हो आप।
फिर नेक्स्ट देखो, अब अपन थोड़ा सा इनको एक्सप्लेनेशन और करें कि explanation of each storage classes. सबसे पहले अपनी स्टोरेज क्लास है ऑटोमेटिक स्टोरेज। अब इसका क्या मतलब है ना, क्या मीनिंग होगी, तो वेरिएबल, वेरिएबल समझ गए, containers of value created and destroyed within its block, created when entering the block and destroy when leaving the, leaving this block. Suppose मैंने कोई वे-, ये ब्लॉक बनाया, यहाँ पे इंटीजर वेरिएबल को क्रिएट कर दिया है ना, फिर मैंने मान लो यहाँ पे कोई मेरा यहाँ दूसरा ब्लॉक चल रहा है, तो इसकी जो लिमिट है, है ना, ये इस ब्लॉक तक ही रहेगी, ये ऑटोमेटिक वेरिएबल हो जाएगा। Can only be used with the local variable and parameter of a specified functions. तो ये जो इसकी can only be जो अपन यूज करेंगे just like a local variables कर दो, तो विद इन उसका स्कोप रहेगा, आउटसाइड जैसे अपन है ना किसी भी स्कोप इससे फंक्शन से मॉड्यूल से बाहर आ जाएंगे तो ये है ना अपन ये पूरा इसका विजिबिलिटी खत्म हो जाएगी, वेरिएबल जस्ट डेड हो जाएगा मतलब वो। तो ये किसी फंक्शंस के अंदर या किसी भी है ना अपन, अ, पर्टिकुलर ब्लॉक के अंदर ये उसको एक्टिव और अलाइव रहता है ऑटोमेटिक वेरिएबल। तो ऑटो कीवर्ड हो गया, दो प्रकार के ऑटो वेरिएबल हो सकते हैं अपने पास, टू टाइप्स के हो सकते हैं ऑटो है ना, two types automatic storage two types के होते हैं। एक तो आपका ऑटो हो गया डिफॉल्ट फॉर लोकल वेरिएबल, जैसे फॉर एग्जांपल अपन ऑटो लिख दें, नहीं भी लिखें तो ऑटो, ऑटो ही होता है। एक होता है रजिस्टर्स, तो इंटरनल स्टोरेज बदलता है, बाकी वो ऑटोमेटिक वेरिएबल की तरह काम करेगा। तो रजिस्टर्स हो गया tries to puts put variable into high speed register, the compiler can ignore है ना it if no sufficient number of registers are available, not necessary in optimized compiler. मतलब ये सीपीयू के रजिस्टर्स में डिफाइन होते हैं और फास्ट एक्सेसिंग होती है। तो रजिस्टर्स वेरिएबल अपन लिमिटेशन में ही डिफाइन कर सकते हैं, क्योंकि रजिस्टर्स का जो स्टोरेज होता है एक लिमिटेशन में होता है। तो ये क्योंकि मे-, मेमोरी रैम के अंदर ये डिफाइन नहीं होते, नॉर्मल वेरिएबल्स से ये ज़्यादा फास्ट एक्सेस होते हैं। ऐसे सेकंड अपन देखें स्टैटिक स्टोरेज में, तो स्टैटिक का मतलब होता है एक तरह से फिक्स्ड, जो चेंज नहीं हो। तो स्टैटिक वेरिएबल्स अपन स्टैटिक स्टोरेज जो बनाए हैं उसमें देखें अपन, variables exist from the point of declaration for entire program executions. फिर static variable are created initialize once, कि एक ही बार ही क्रिएट होते हैं, अगेन ये क्रिएट नहीं होते हैं, या आगे फिर उसी वैल्यू को लेके काम करेंगे। जैसे आपने कोई भी स्टैटिक वेरिएबल बना दिया है ना, स्टैटिक इंटीजर ए है ना, अब ये by default initial value zero लेके चलेगा और ये, ये statement only one time create होगा। फिर ये अगेन अगर बार बार जैसे फंक्शंस के अंदर अगर ये कॉलिंग हो रही है तो ये नेवर है ना कभी भी दोबारा क्रिएट नहीं होगा। तो स्टैटिक वेरिएबल एक बार फिक्स हो जाता है, फिर ये उसी वैल्यू को लेके आगे है ना पूरी, अ, शेयर करता रहेगा या उसी वैल्यू को लेके आगे है ना पूरा फॉलो करेगा, इसे मान लो।
तो static variables are created and initialized once when the program begins executions. फिर numeric variables are initialized to zero by default unless the programmer initialize then them explicitly. अगर अपन मान लो कि इंटीजर ए है, अभी मैं ए कोई काम में लूँगा तो जीरो लेता रहेगा, अगर मैं ए इक्वल फाइव कर दूंगा तो ये फिर ये चेंज हो जाएगा, फिर ये जीरो से रिप्लेस होके फाइव हो जाएगा, है ना। और क्रिएट वन टाइम होता है, ये ध्यान देने का पॉइंट है। फिर टू टाइप्स स्टैटिक्स में भी टू टाइप्स हो गया, एक तो स्टैटिक और एक्सटर्न। एक्सटर्न तो स्टैटिक ये हो जाए तो local variable define in functions, keep value after functions ends, जैसे फंक्शंस के एंड्स तक वैल्यू रखेगा, only know in their own functions. फिर एक्सटर्नल होता है default for global variables and functions. Global variable सभी मल्टीपल मॉड्यूल्स में, सभी मल्टीपल फंक्शंस में पूरे एक्टिव रहते हैं। Used to specify that variable is declared in different files, known in any functions, सभी फंक्शंस के लिए नॉन रहेगा एक तरह से। अपन एक एक्सटर्नल वेरिएबल बना दोगे तो अपन डिफरेंट फाइल्स में भी उसको यूज में ले सकते हैं। तो अपन क्रिएट कैसे करते हैं एक्सटर्नल वेरिएबल, तो अपन यहाँ पे सिंपल सा एक्सटर्नल लगा देंगे कीवर्ड, और यहाँ पे जैसे इंटीजर ए, तो ये आपका एक्सटर्नल वेरिएबल बन गया। अब इसको आप एक्सटर्नल फाइल में भी यूज में ले सकते हो, अदर मॉड्यूल में भी इसको काम में ले सकते हो। नेक्स्ट और देखो इसी में, do not use mutable storage specifier at the same time. Upon multiple storage को एक बार में कभी भी यूज नहीं ले सकते, एक बार में दो स्टोरेज नहीं आएगा। जैसे ये लगा दिया, रजिस्टर्स भी यूज कर लिया और ऑटो भी यूज कर लिया, तो ये एरर देगा। ये mutable storage class is used with classes, तो म्यूटेबल जो स्टोरेज क्लास है उसको अपन क्लासेस के अंदर यूज करते हैं in the object oriented cases classes. कोई भी क्लास के क्लास बनाते हैं तो म्यूटेबल अपन स्टोरेज बना सकते हैं। तो अपने पास है ना पांच तरह के स्टोरेज क्लासेस हैं, तो आपको नाम याद हो गया। तो एक तो आपका है ना ऑटो, तो auto just like a local variable की तरह चलता है, बाय डिफॉल्ट ऑटो होती है। ऑटो का पूरा अर्थ हो गया ऑटोमेटिक। दूसरा आपका हो गया रजिस्टर, है ना, रजिस्टर। तो ये रजिस्टर सीपीयू के अंदर पूरा वेरिएबल्स का स्टोरेज डिफाइन होता है, फास्ट एक्सेसिंग होती है, हाई स्पीड होती है, लिमिटेशन में इसका स्कोप होता है, मतलब लिमिटेड लिमिटेड मेमोरी अपन यूज में ले सकते हैं। नेक्स्ट अपना स्टेटिक होता है, है ना, स्टेटिक वन टाइम्स क्रिएट होता है और इनिशियल वैल्यू बाय जीरो लेके चलता है। एक आपका एक्सटर्न हो गया, एक्सटर्न, और एक हो, हो गया आपका ये म्यूटेबल, म्यूटेबल।
जो क्लासेस के अंदर अपन यूज करते हैं। ये पांच स्टोरेज क्लासेस का आपको नॉलेज हो जाना चाहिए। अच्छा क्वेश्चन है और विद आपको एग्जाम्पल सहित ये इसका डिस्क्रिप्शन आ जाना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, explain unary operators in brief which are available in C plus plus. तो ऑपरेटर्स अपन है ना बिगिनिंग लेवल से पढ़ते हुए चलते हैं। आपको ना का जवाब तो होना ही नहीं चाहिए कि मेरे को ऑपरेटर्स नहीं आते। ऑपरेटर्स का मतलब हो गया कि कोई भी काम करेंगे, काम क्या करोगे, अर्थमेटिक, लॉजिकल, कोई भी अगर मैनिपुलेशन करोगे, कोई भी वेरिएबल्स या कांस्टेंट डेटा को लेके काम करोगे या डेटा में कोई भी ऑपरेशन करोगे तो ऑपरेटर के थ्रू ऑपरेशन होते हैं। हर लैंग्वेज में ऑपरेटर्स की थ्योरी होती है। ऑपरेटर्स डेटा को पूरा मैनिपुलेट करता है। तो ऑपरेटर्स कई कैटेगरी के हो सकते हैं। तो अपन को जैसे कोई भी इंटीजर वैल्यू में भी अपन एडिशन सब्ट्रैक्शन मल्टीप्लिकेशन से करें तो ऑपरेटर्स के थ्रू करेंगे। तो अपने अपन को यहाँ बताना है यूनेरी ऑपरेटर्स। तो यूनेरी का मतलब होता है ना कि ऐसा ऑपरेटर्स जो ओनली एक ऑपरेंट्स को ही अपने है ना ऑपरेशन में अलाउ करे और एक सिंगल रिजल्ट को प्रोड्यूस करे। तो a operator which have only या take, take only single operands, तो वो आपका यूनेरी कहलाएगा। तो यूनेरी का सिंपल सी मीनिंग है एक ऑपरेटर और एक ही ऑपरेंट्स। तो one operator take one operands. तो आपका ऐसे कौन से ऑपरेटर है जो ओनली सिंगल ऑपरेंट्स को लेके काम करता है। तो सी प्लस प्लस में ऐसे बहुत सारे ऑपरेटर हैं। तो पहले तो यूनेरी ऑपरेटर की डेफिनेशन देखो। तो यूनेरी का मतलब होता है एक, है ना, बाइनरी का मतलब हो गया दो, टेनरी का मतलब हो गया तीन। तो यूनेरी का मतलब हो गया एक ऑपरेटर टेक सिंगल ऑपरेंट्स या सिंगल वेरिएबल। बाइनरी का मतलब हो गया एक ऑपरेटर्स को अगर अपन यूज में लें तो दो ऑपरेंट्स को यूज करें। टेनरी का क्या मतलब हो गया, टेक थ्री ऑपरेंट्स, एक ऑपरेटर तीन ऑपरेंट्स लेके काम करे तो आपका टेनरी ऑपरेटर। तो यहाँ पे क्या बताना अपन को, यूनेरी ऑपरेटर। तो यूनेरी का मतलब क्या होता है, the unary operators in C plus plus are those operators that take a single operands. Operands अपन किसको बोलेंगे, है ना, ऑपरेंट्स अपन बोल सकते हैं या वेरिएबल्स को, है ना, या अपन को अभी एक स्टेटमेंट को कह सकता हूँ मैं जो एक ही स्टेटमेंट अलाउ करे, तो वेरिएबल्स कह दूँ, सिंपल सी थ्योरी है यहाँ पे, ऑपरेंट बोल दो। तो take single operands to produce a new value. तो सी प्लस प्लस में अपन देखें यूनरी ऑपरेटर्स कौन कौन से होंगे, तो अपन प्लस माइनस यूज करते हैं, है ना, कई कई एक्सप्रेशन के साथ में प्लस है माइनस है, कोई भी जैसे माइनस ए किया है ना, प्लस ए किया, तो ये यूनरी प्लस माइनस, तो ये यूनरी माइनस आपका यूनरी ऑपरेटर है। इंक्रीमेंट में भी एक ही ऑपरेंट्स काम आएगा, plus plus A minus minus A. Decrement operator भी आपका यूनरी होगा। Not, logical not, and और, और एंड हो गया, और हो गया, नोट हो गया, तो नोट में भी एक ही ऑपरेंट्स चलता है।
एड्रेस ऑपरेटर में भी एक ही ऑपरेंड्स चलेगा। साइज ऑफ है, ये भी एक ही ऑपरेंड्स को लेके काम करेगा। तो यहाँ पे छह कैटेगरी हो गई यूनरी ऑपरेटर्स की। तो unary minus, increment, decrement, not, address of operator, size of. तो ये छह ऑपरेटर्स अपन यूनरी के अंतर्गत रख सकते हैं। तो यहाँ पे यूनरी माइनस की मीनिंग देखें अपन, the minus operators changes the है ना साइन ऑफ इट्स आर्ग्यूमेंट। कोई भी जो आर्ग्यूमेंट होगा, डेटा होगा, उसका साइन चेंज कर देगा ये, पॉजिटिव को नेगेटिव, नेगेटिव को positive. A positive number becomes negative and negative number becomes positive. तो नेगेटिव पॉजिटिव हो जाएगा और पॉजिटिव नेगेटिव हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, जैसे अपने पास इंटीजर ए टेन है तो ये पॉजिटिव है, और यहाँ बी इक्वल माइनस ए किया तो ये टेन है ना, माइनस में चेंज हो गया। तो unary minus is different from subtraction operator, such subtraction required two operands. तो अपन यूनरी जो माइनस को अगर यूज करें तो फिर ये बाइनरी ऑपरेटर में भी कन्वर्ट हो जाता है। तो फिलहाल अगर ये सिंगल ऑपरेंड्स को लेके काम करेगा तो ये नेगेटिव को पॉजिटिव, पॉजिटिव को नेगेटिव में कन्वर्ट कर देगा। फिर एक होता है अपना इंक्रीमेंट। तो इंक्रीमेंट का मतलब होता है ना बढ़ना। अब कब तुम कहोगे किससे बढ़े, तो मैं कहूँगा एक वैल्यू से बढ़ जाओ। तो it is used to increment the value of the है ना वेरिएबल बाय वन, कि वेरिएबल की वैल्यू है बाय वन से इंक्रीमेंट करेगा। The increment can be done in two ways. Increment operators को अपन दो तरह से काम में ले सकते हैं, दो तरीके अपने पास। तो एक तो आपका प्रीफिक्स हो गया, एक पोस्ट, पोस्ट फिक्स इंक्रीमेंट हो गया। तो प्रीफिक्स का मतलब हो गया है पहले लगाना, ऑपरेंट से पहले लगाओ। पोस्ट फिक्स का मतलब होता है ऑपरेंट्स के बाद लगाओ। तो अगर पहले लगाऊंगा, जैसे ए की वैल्यू वन है तो ये मैंने प्रीफिक्स यूज किया तो प्लस प्लस ए, तो ये पहले है ना ए की वैल्यू को इंक्रीज करेगा और देन असाइन करेगा, तो बी की वैल्यू टू होगी। तुम कहोगे टू क्यों हुई, ये इंक्रीमेंट का मतलब होता है वह एक से इंक्रीमेंट करेगा। ए की वैल्यू वन है तो ए में वन ऐड करके प्री इंक्रीमेंट है तो पहले ए को इटसेल्फ मतलब इंक्रीज करेगा, देन बी में असाइन करेगा। तो ये प्री प्रीफिक्स इंक्रीमेंट होगा। पोस्ट फिक्स में क्या होगा कि this in this method the operator follows the operands, है ना, these values operands will be altered after it is used. Use होने के बाद में फिर ये है ना चेंज करता है। तो ये पोस्ट इंक्रीमेंट ऑपरेटर है। तो पहले ए की ए की एग्जैक्ट वैल्यू ये बी को ट्रांसफर करेगा और फिर जैसे ही ट्रांसफर हो जाएगी उसके बाद में इंक्रीमेंट करेगा। तो ए की वैल्यू मैं वन लेके चलता हूँ तो ये बी इक्वल वन लेगा और फिर ए प्लस प्लस ये एक्टिवेट होगा तो फिर सी की वैल्यू यहाँ टू आ जाएगी, क्योंकि प्लस प्लस है ना, आप पोस्ट है, पोस्ट का मतलब क्या होता है पहले काम में ले लो, फिर काम में लेने के बाद में जब आगे चलेंगे तो फिर बढ़ा के चलो, तो एक से बढ़ाएगा, प्लस प्लस का मतलब होता है। तो प्री और पोस्ट दो तरह से काम करेगा। सेम है ना, सेम थिंग्स फिर डिक्रीमेंट ऑपरेटर की रहेगी। डिक्रीमेंट क्या करेगा कि ये डिक्रीमेंट द वैल्यू value of the variable by one, है ना। तो इटसेल्फ जिसके आगे पीछे में डिक्रीमेंट ऑपरेटर लगाऊंगा तो इटसेल्फ ये वैल्यू को बाय वन से डिक्रीमेंट करेगा, minus minus operator. The decrement can be done in two ways, ये भी अपन प्री और पोस्ट दो तरह से यूज में ले सकते हैं, जैसे अपन ने प्लस प्लस को यूज में लिया था। तो डिक्री डिक्रीमेंट जो ऑपरेटर है plus minus minus two times, तो in this method the operator precedents precedes the operands, है ना, minus minus a, the value of operands will be altered before it is used, कि जो चेंज होगी वो पहले चेंज हो जाती है फिर ये बाद में यूज करेगा। तो जैसे ए इक्वल वन है, है ना, माइनस माइनस ए कर दिया तो बी जीरो हो जाएगा। पोस्ट में क्या होता है कि पहले यूज करेगा बाद में वो करेगा, अल्टर्ड करेगा, चेंज करेगा। मतलब जैसे पोस्ट का मतलब हो गया ना कि ए इक्वल वन है तो ये पहले ए की वैल्यू बी को देगा और फिर ये है ना ए को माइनस माइनस करेगा, तो इसका ये रिजल्ट आ जाएगा यहाँ पे। तो ये अपने पास है ना, ये यूनरी ऑपरेटर्स का एक रोल हो जाता है। ऐसे अपन और भी देखें एड्रेस ऑपरेटर है। अब जैसे इंटीजर ए किया मैंने, है ना, तो इसका एक मेमोरी का एड्रेस होगा। मान लो ये एक तो ये तो वेरिएबल का नाम हो गया, है ना, फिर ये इसकी है ना वैल्यू स्टोर होगी यहाँ पे, और इसका एक है ना मेमोरी का एड्रेस होगा। अब मैं एंड ए लगाऊंगा तो ये ए की ऑपरेंड्स को अलाउ कर रहा है, तो ये एड्रेस वैल्यू को रिटर्न करेगा। ऐसे साइज ऑफ ऑपरेटर को मैं मैं यूज करूंगा तो साइज ऑफ में भी एक सिंगल ऑपरेंड्स लेके काम करेगा। तो ये आपके यूनरी ऑपरेटर्स में पूरा एक्सप्लेनेशन हो जाता है। यूनरी का मतलब होता है single operands take single operator take single operands. Operands का मतलब कोई भी स्टेटमेंट, एक्सप्रेशन या वेरिएबल्स हो सकता है यहाँ पे। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन अपना difference differentiate between constructor and destructor, दोनों में अंतर बताना है। तो दोनों ही है ना क्लास के अंदर यूज होते हैं। तो constructor and destructor, constructor means हो गया ना कि कंस्ट्रक्ट करना, तुम कहोगे क्या कंस्ट्रक्ट करेगा, ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट की वैल्यू को क्रिएट करना, है ना। क्लास क्या होती है, डेटा होते हैं, मेंबर फंक्शंस होते हैं, तो फंक्शंस और डेटा से क्लास बनती है। फिर क्लास के थ्रू ओपन ऑब्जेक्ट बनाते हैं। फिर क्लास का जो मेंबर डेटा है उनकी इनिशियल वैल्यू कैसे बनाए, तो कंस्ट्रक्टर होगा। फिर कंस्ट्रक्टर क्या करेगा, मेमोरी ऑक्यूपाई करेगा। फिर तुम कहोगे मेरा काम पूरा ओवर हो गया, अब मैं फिनिश करूंगा, एग्जिट करूंगा, तो देन फिर जो जो कंस्ट्रक्टर ने मेमोरी को ऑक्यूपाई किया है उसको नष्ट करो। तो नष्ट करेंगे तो डिस्ट्रक्टर चाहिए, तो डिस्ट्रक्टर क्या होगा, डिस्ट्रॉय करना, रिलीज करना, जो आपका ऑक्यूपाई जो स्पेस है मेमोरी का उसको रिलीज कर दो। कहीं भी एप्लीकेशंस अपन यूज करेंगे तो मेमोरी ऑक्यूपाई हो जाती है। एप्लीकेशंस को जैसे ही अपन क्लोज करें तो ऑटोमेटिक क्लीन अप हो जाए पूरी मेमोरी, तो फिर उसको डिस्ट्रक्टर के थ्रू क्लीन अप करना होता है। कई बार क्लीन अप क्लीन अप ऐसे बाय डिफॉल्ट नहीं होती, तो फिर डिस्ट्रक्टर फंक्शंस या डिस्ट्रक्टर मेथड अपन को अप्लाई करना होता है। तो कंस्ट्रक्टर क्या होता है, क्लास का डेटा मेंबर इनिशियलाइजेशन करना हो तो कंस्ट्रक्टर चाहिए। और डिस्ट्रक्टर कब चाहिए, जब अपन को पूरा काम ओवर हो जाए या किसी ब्लॉक से अपन एग्जिट हो तो डिस्ट्रक्टर चाहिए। दोनों ही क्या है, एक स्पेशल मेंबर फंक्शंस है। किसके? क्लास के। स्पेशल कैसे क्यों कहा? क्योंकि कंस्ट्रक्टर और क्लास का जो नाम होता है, डिस्ट्रक्टर और क्लास का जो नाम होता है वो सेम होता है। फिर दोनों को अपन लिखने में क्या अंतर रहेगा? कंस्ट्रक्टर तो अपन class same name as class name, है ना, ये याद रखना है। और डिस्ट्रक्टर को अपन कैसे डिफाइन करेंगे? Same name as class name but preceded by tilde symbols. Tilde symbols के साथ में क्लास का जो नाम होगा उसके आगे टिल्ड का सिंबल्स लगा देंगे तो वो डिस्ट्रक्टर बन जाएगा। कंस्ट्रक्टर कोई भी रिटर्न टाइप नहीं होता, डिस्ट्रक्टर का भी कोई भी रिटर्न टाइप नहीं होता, यानी कोई वैल्यू रिटर्न नहीं करते। कंस्ट्रक्टर पैरामीटराइज्ड हो सकता है, डिस्ट्रक्टर में कोई पैरामीटराइज नहीं होता। दोनों का एग्जीक्यूशन का अलग अलग रोल है। कंस्ट्रक्टर जैसे ही ऑब्जेक्ट बनाते हैं क्लास का तो कंस्ट्रक्टर रन होता है। डिस्ट्रक्टर जैसे ही अपन किसी पर्टिकुलर ब्लॉक से है ना एग्जिट होते हैं तो डिस्ट्रक्टर रन होता है। तो दोनों का है ना कई सारा अपने अपनी जगह दोनों का रोल है। तो अपन वन बाय वन है ना कुछ पॉइंट देख लेते हैं कंस्ट्रक्टर और डिस्ट्रक्टर का। तो constructor used to initialize the object of a class. Class का जो भी ऑब्जेक्ट है उसको, उसके जो भी डेटा पार्ट है उसको इनिशियलाइजेशन करने का काम करता है, कंस्ट्रक्टर के द्वारा करते हैं अपन। Same name as class name, है ना। क्लास का जो डेटा मेंबर है डायरेक्ट इनिशियलाइजेशन नहीं होता। और डिस्ट्रक्टर क्या है, whereas destructor is used to destroy the instances. जो क्लास से अपन ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे तो उसको ये फिर डिस्ट्रॉय करेगा, मेमोरी को रिलीज करेगा। फिर अपन देखें next, it is declared as. तो कोई भी अपन जब कंस्ट्रक्टर बनाते हैं तो कैसे डिक्लेयर करेंगे, तो जो क्लास का नाम है वो ही है ना कंस्ट्रक्टर का नाम रहेगा। आर्ग्यूमेंट है तो अपन आर्ग्यूमेंट ले सकते हैं ब्रैकेट के अंदर, अगर आर्ग्यूमेंट नहीं देना चाहो तो बाय डिफॉल्ट है ना वो नल आर्ग्यूमेंट हो जाएगा। फिर कंस्ट्रक्टर की बॉडी होगी, ऐसे ही यहाँ पे क्लास का नाम होगा, यहाँ टिल्ड का सिंबल्स यूज करेंगे कि डिस्ट्रक्टर को कैसे डिफाइन करें, क्लास के नाम के आगे टिल्ड का सिंबल्स लगाएंगे, कोई भी आर्ग्यूमेंट नहीं होता। और डिस्ट्रक्टर में या फिर कोड हो जाएगा, बिगिन क्लोज, फिर डिस्ट्रक्टर का कोड हो जाएगा। फिर अब कैसे डिफाइन करें तो एक एग्जांपल से आप देख सकते हो कि कंस्ट्रक्टर कैसे बनाते हैं, है ना, इंपॉर्टेंट है, परीक्षा में आता है ये। तो क्लास, क्लास का नाम क्या है, ए बी सी। तो कंस्ट्रक्टर का क्या कंसेप्ट था, same name as class name. तो आप देखोगे ना ये same name as class name, same name as class name, तो ये कंस्ट्रक्टर कहलाएगा, ये कंस्ट्रक्टर फंक्शंस कहलाएगा, है ना। क्लास का नाम और ये, ये दोनों नाम सेम आ गए। और यहाँ पे ये कोई भी आर्ग्यूमेंट अपन ने नहीं लिया, ए इक्वल टेन कर दिया, इनिशियल कर दिया ये, तो ए की वैल्यू टेन लेके चलेगा ये। और यहाँ पैरामीटराइज कंस्ट्रक्टर कर दिया, तो ये तो आपका नल आर्ग्यूमेंट कंस्ट्रक्टर कहलाएगा, नल आर्ग्यूमेंट, और ये आपका पैरामीटराइज कंस्ट्रक्टर कहलाएगा, पैरामीटराइज्ड।
है ना, कंस्ट्रक्टर। और यहाँ देखें अपन डिस्ट्रक्टर कैसे बनाते हैं, तो ये जरूरी है कि डिस्ट्रक्टर बनाओगे तो पहले कुछ कंस्ट्रक्टर बने हुए होने चाहिए। तो डिस्ट्रक्टर, ये आपका पूरा डिस्ट्रक्टर हो गया, ये ये डिस्ट्रक्टर हो गया, है ना, ये कंस्ट्रक्टर हो गया। दो कंस्ट्रक्टर एक साथ में ले लेता हूँ तो ये कंस्ट्रक्टर ओवरलोडिंग भी कर सकता हूँ इसको। तो same name as class name और डिस्ट्रक्टर भी same name as class name but preceded by tilde symbols, है ना। डिस्ट्रक्टर कोई भी रिटर्न टाइप नहीं होता, कोई भी डिस्ट्रक्टर का है ना आर्ग्यूमेंट नहीं होता। कंस्ट्रक्टर में आर्ग्यूमेंट हो सकते हैं बट नो रिटर्न टाइप। दोनों को अपन पब्लिक सेक्शन में डिफाइन करते हैं अपन। Constructor can either accept an argument और नॉट. कंस्ट्रक्टर में आर्ग्यूमेंट हो सकते हैं, नहीं भी हो सकते। डिस्ट्रक्टर में कभी भी आर्ग्यूमेंट नहीं होंगे। Constructor is called when an instance और object of a class is created. Constructor कब होता है कि जैसे ही अपन क्लास के थ्रू ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे या क्लास का कोई भी इंस्टेंस बनाएंगे तो कंस्ट्रक्टर ऑटोमेटिकली रन हो जाता है, इसको अपन कॉलिंग नहीं करते। और डिस्ट्रक्टर कब कब होता है, जब अपन it is called while object of the class is freed और डिलीटेड। कि जैसे अपन पूरा है ना काम हो गया, अब पूरा अपन फ्री हो गए क्लास से, तो फिर ये अपने आप में ना डिलीट कर देगा, डिस्ट्रक्टर एग्जीक्यूट हो जाएगा। Constructor is used to allocate the memory to an instance और ऑब्जेक्ट। ये पूरी मेमोरी को एलोकेट करेगा, है ना, ऑब्जेक्ट की जो भी मेमोरी होगी। और while it is use to deallocate, यानी ये रिलीज करेगा, ये मेमोरी यूज करता है, ये मेमोरी को ऑब्जेक्ट की जो मेमोरी होती है उसको ये डी एलोकेट कर देगा, memory for an object of a class. Constructor can be overloaded और destructor can not be overloaded. तो ये आपके छह अंतर तो है ही। नेक्स्ट अंतर और भी देखो, the constructor name is same name is the class name. Constructor का और इसका क्लास का नाम सेम होगा, कंस्ट्रक्टर का डिस्ट्रक्टर का नाम और क्लास का नाम भी सेम होगा, but preceded by tilde operator. Tilde operator के साथ में इसको फॉलो करेंगे। इन ए क्लास कंस्ट्रक्टर में, in a class there can be multiple constructor. एक क्लास में एक से ज़्यादा कंस्ट्रक्टर हो सकता है, जबकि डिस्ट्रक्टर ओनली सिंगल होता है एक क्लास के अंदर, मल्टीपल डिस्ट्रक्टर अलाउ नहीं करेंगे अपन। There is a concept of copy constructor which is use to initialize a object from another object. यहाँ कॉपी कंस्ट्रक्टर का कंसेप्ट होता है कि एक ऑब्जेक्ट की वैल्यू को अपन दूसरे ऑब्जेक्ट में यूज कर सकते हैं, कॉपी करके काम में ले सकते हैं, जबकि डिस्ट्रक्टर में ऐसा नहीं होता, नो कॉपी कंस्ट्रक्टर। तो आपके ये नो डिफरेंशिएट करने के अंदर पूरी पॉइंट है कि कंस्ट्रक्टर को डिस्ट्रक्टर को कैसे डिफ्रेंशिएट करें। अच्छा क्वेश्चन है, परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से आता है ये, तो आप इसके सिंटेक्स, रूल, रेगुलेशन जो जो मेन मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट है याद करें। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना फोर्थ नंबर का, what do you mean by access control? Explain access control keyword available in C plus plus.
अब सी प्लस प्लस की अपन ने एक है ना वो देखा होगा एडवांटेज में कि है ना, या इसके फीचर्स में कह दो कि C plus plus C language के कंपैरिजन में सिक्योर लैंग्वेज है। इसमें डेटा सिक्योरिटी या अपन कोई भी मेथड्स है उसको अपन सिक्योर कर सकते हैं। अब तुम कहोगे कैसे, तो यहाँ पे है ना कोई भी डेटाज को, फंक्शंस को अपन एक्सेसिबिलिटी दे सकते हैं कि कैसे यूज करें, आउटसाइड पब्लिक के लिए उसको हिडन रखें या उनको है ना उनको अलाउ करें। तो यहाँ पे तीन तरह के एक्सेस कंट्रोल होते हैं। तो अपन कोई भी मेथड्स है, कोई भी अपने पास है ना एट्रीब्यूट्स है या वेरिएबल्स है या डेटा मेंबर है, उनको अपन कैसे एक्सेसिंग दें, है ना, रीड करें या राइट करें, तो अपने पास यहाँ एक्सेस कंट्रोल कहलाएंगे वो। तो अपन सबसे पहले तो एक्सेस कंट्रोल को यहाँ डिफाइन करते हैं कि एक्सेस कंट्रोल क्या होते हैं। The access specifiers are use to define how to functions यानी कि मेथड्स एंड वेरिएबल्स यानी कि attributes can be accessed. Access का मतलब रीड करें या राइट करें आउटसाइड द क्लास। कि कोई भी क्लास होगी, कोई भी क्लास में ये अपना डेटा है, क्लास में है ना अपने पास फंक्शंस होते हैं, दो से मिलके क्लास बनती है। अब इस, इस डेटा को कैसे यूज करें अपन, या अपन चाहते हैं कि आउटसाइड की पब्लिक इनको एक्सेस नहीं करे, या अपन चाहते हैं कि जो डेटा है वो जो मेथड में अपन ने फंक्शंस के साथ रखे हैं, है ना, जो क्लास के, क्लास के अंदर जो फंक्शंस है वही डेटा को एक्सेस करे, या अपन बिल्कुल है ना दूसरी क्लास में तो यूज कर ले और इसको आउटसाइड के लिए एक्सेसिंग नहीं दे। तो कई तरह की एक्सेसिंग हो सकती है। फिर एक्सेस कंट्रोल इनेबल्स यानी कि अपन को अलाउ करेगा you to separate the public interface, कि जो पब्लिक इंटरफेस है उससे थोड़ा सा सेपरेट करेगा अपन को, of a class from the private implementation details and protected member that are only for use by derived class. तो प्रोटेक्टेड जो डेटा होता है वो खाली डिराइव्ड क्लास ही यूज कर सकती है, आउटर पब्लिक उसको यूज में नहीं ले सकती। ऐसे प्राइवेट डेटा है वो भी है ना आउटर सभी के लिए ओपन नहीं होता, उसको अपन रेस्ट्रिक्ट कर देते हैं कि जो क्लास के जो मेथड्स है वो ही प्राइवेट डेटा को एक्सेस कर ले। तो पब्लिक से अपन है ना पब्लिक इंटरफेस से कैसे उनको सेपरेट करें, तो फिर ये एक्सेस कंट्रोल लगा के अपन सेपरेट कर सकते हैं अपन। फिर the access specifier applies to all members declared after it until the next, next access specifier is encountered. कि अगर आपने जैसे मान लो प्राइवेट कर दिया और जब तक ये है ना वो प्राइवेट ही रहेगा तब तक नेक्स्ट कोई भी है ना एक्सेस स्पेसिफायर नहीं आ जाए। मान लो मैं प्राइवेट एक्सेस स्पेसिफायर यहाँ डिफाइन कर रहा हूँ प्राइवेट, अब प्राइवेट में मैंने यहाँ पे कई सारा डेटा ले लिया तो ये सब प्राइवेट ही रहेगा। अब तुम कहोगे चेंज कब होगा, मान लो मैंने यहाँ पब्लिक लिख दिया तो पब्लिक लिखते ही फिर ये चेंज हो जाएगा यहाँ पे कि जैसे ही नेक्स्ट एक्सेस स्पेसिफायर नहीं आएगा तब तक वो एक ही एक्सेस एक्सेसिंग रहेगी उसकी।
अब access specifier C plus plus में तीन तरह के होते हैं कि there are three types of access specifier. तो एक तो प्राइवेट हो गया, पब्लिक हो गया, प्रोटेक्टेड हो गया। तीनों एक्सेस स्पेसिफायर अपने आप में है ना कीवर्ड भी है, सी प्लस प्लस के कीवर्ड भी है। तो सी प्लस प्लस में सिक्सटी थ्री कीवर्ड होते हैं टोटल। तो सिक्सटीन कीवर्ड आपके ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड के होते हैं, थर्टी टू कीवर्ड सी के ही है और फिफ्टीन कीवर्ड थोड़े से ये है ना आंसी सी प्लस आंसी ने बाद में रिकमेंड किए थे। तो टोटल कीवर्ड सिक्सटी थ्री होते हैं, जिसमें एक्सेस स्पेसिफायर के तीन कीवर्ड है। तो इनको अपन है ना एक्सेस स्पेसिफायर, एक्सेस स्पेसिफायर है ना, और मॉडिफायर भी कर सकता हूँ मैं, और मॉडिफायर भी कर सकता हूँ, मॉडिफायर। तो अगर एक्सेस स्पेसिफायर आ जाए, एक्सेस मॉडिफायर आ जाए, तो तुम्हारा माइंड है ना तीन पॉइंट पे आ जाना चाहिए। तो प्राइवेट की क्या मीनिंग होती है? Functions and variables declared as private can be accessed only within the same class, कि उसी क्लास के अंदर वो एक्सेस हो सकता है। And they can not be accessed outside the class they are declared. ये जो अपन क्लास बना रहे हैं उसके बाहर ये कभी भी एक्सेस नहीं होंगे, आउटर पब्लिक के लिए हिडन होता है। तो प्राइवेट की जो एक्सेसिबिलिटी होती है विद इन क्लास होती है। कोई भी क्लास में प्रा-, प्राइवेट, पब्लिक या प्रोटेक्टेड मेथड है वो प्राइवेट डेटा को एक्सेस कर सकता है। पब्लिक की क्या मीनिंग होती है? Functions and variables declared under public can be accessed from anywhere, कहीं पे भी इनको यूज में ले सकते हैं। ऑब्जेक्ट के थ्रू डायरेक्ट एक्सेस कर लो, डेटा को भी ऑब्जेक्ट का नाम डॉट लगाओ, डेटा मेंबर, ऑब्जेक्ट का नाम, फिर डॉट मेथड्स, तो एनीवेयर कभी भी आउटसाइड है ना कहीं पे भी यूज कर लो। प्रोटेक्टेड की क्या मीनिंग होती है? प्रोटेक्टेड को आउटसाइड अपन एक्सेस नहीं कर सकते। Protected data only inherited, inheritance में ही यूज होगा। जैसे अपन एक पेरेंट्स क्लास होती है, एक चाइल्ड क्लास होती है या डिराइव्ड क्लास होती है, तो डिराइव्ड क्लास में प्रोटेक्टेड डेटा एक्सेस हो जाता है। प्रोटेक्टेड डेटा जस्ट लाइक है ना पब्लिक की तरह काम करेगा, बाकी प्रोटेक्टेड डेटा इनहेरिटेंस इनहेरिट हो जाता है, यानी दूसरी क्लास में उसकी एक्सेसिबिलिटी रहती है, आउटसाइड डायरेक्ट नहीं रहेगी। तो ये आपके तीन तरह के एक्सेस कंट्रोल्स है, जिसको अपन एक्सेस स्पेसिफायर भी कर सकते हैं, एक्सेस मॉडिफायर भी कर सकते हैं, प्राइवेट, पब्लिक, प्रोटेक्टेड। तो अब इनको कैसे डिफाइन करते हैं क्लास में, तो ये क्लास बना के अपन इनकी है ना एक्सेसिंग दे रखी है अपन ने। तो एक्सेसिंग दे रखी है तो जैसे एक क्लास का नाम हो गया, ये तो क्लास तो कीवर्ड हो गया है ना, फिर ये आपका क्लास का यूजर वर्ड हो गया, फिर ये क्लास का बिगिन हो गया, क्लास का क्लोज हो गया है ना, सेमी कोलन आ गया। तीन तरह के एक्सेसिंग हो गई यहाँ पे। तो यहाँ पे डेटा मेंबर, ये मेथड, तो ये प्राइवेट एक्सेसिंग है, इसको डायरेक्ट अपन आउटसाइड है ना डायरेक्ट यूज नहीं कर सकते। तो ये यूज है ना इस मेथड के through protected method public type का जो मेथड है इस डेटा को एक्सेस कर सकता है। तो ये आपका प्रोटेक्टेड है, ये आउटसाइड यूज नहीं होगा, इसको इनहेरिट कर लेंगे तो दूसरी क्लास में ये यूज हो सकता है। पब्लिक है तो पब्लिक में सी आउटसाइड इसको यूज कर सकता है कोई भी, है ना, और दोनों मेथड को आउटसाइड अपन यूज कर सकते हैं। तो ये आउटसाइड वर्ल्ड के लिए ओपन है, विजिबल है। तो ये अपने पास प्राइवेट, प्रोटेक्टेड, पब्लिक, जब अपन क्लास में ये एरिया या इनकी एक्सेसिबिलिटी डिफाइन करें तो कोलोन के साथ करेंगे, तो इस केस में ये एक्सेस है ना विजिबिलिटी लेबल्स कर दे या मोड कर दो आप। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन अपना फिफ्थ नंबर का, list any list and explain in brief various functions required for random file operation. कि अपन फाइल को जब अपन डिफाइन करते हैं ना, क्रिएट करते हैं, ऑर्गेनाइजेशन करते हैं, तो दो तरह की फाइल होती है, एक तो सिक्वेंशियल फाइल होती है, एक डायरेक्ट या रैंडम फाइल होती है। फाइल से जब डेटा को अपन रीड करते हैं या डेटा को एक्सेस करते हैं तो तीन तरह के मोड को मोड को लेके अपन काम कर सकते हैं। एक तो आपका सीरियल है ना या सिक्वेंशियल एक्सेस हो गया, एक आप है ना रैंडम एक्सेस हो गया, एक डायनामिक हो गया, जिसमें दोनों मेथड अलाउ कर सकते हैं अपन। तो अपन को यहाँ जो क्वेश्चन में जो आंसर देना है, रैंडम फाइल ऑपरेशंस बताना है कि रैंडमली अपन ना डायरेक्ट बिगिनिंग से पासिंग थ्रू नहीं हो, कि अपन बिगिनर एंड बिगिनिंग से एंड तक ऐसे सिक्वेंशियल वे में नहीं चले अपन, तो उन्हीं इंफॉर्मेशन को एक्सेस करें जो डायरेक्ट अपन को है ना डिजायरेबल लोकेशन पे जाएं और डायरेक्ट इंफॉर्मेशन को एक्सेस कर लें, या डायरेक्ट सर्च कर लें, या मॉडिफाई कर लें, या डिलीट कर लें। तो एक तो होता है कि बिगिनिंग से चलते चलते अपन डिजायर डिजायरेबल पॉइंट पे आए, और एक होता है कि अपन बिगिनिंग डायरेक्ट उसी लोकेशन से उसी लोकेशन पे जाके डेटा को एक्सेस कर लें। तो ये फिर ये क्या ऑपरेशन कैसे होते हैं, कौन कौन से फंक्शंस है। तो यहाँ पे रैंडम टाइप का अपन को रैंडम फाइल ऑपरेशन को फॉलो करना अपन को। तो यहाँ पे रैंडम फाइल ऑपरेशन कैसे करें, रैंडम फाइल ऑपरेशन होते क्या है, तो पहले तो रैंडम फाइल एक्सेसिंग देखते हैं अपन कि रैंडम फाइल एक्सेसिंग मीन्स कि कोई भी रीड करे, राइट करे एनी डेटा, यानी एनी डेटा मतलब डिजायर डेटा जो अपन वांट, अपन जो चाहते हैं, in the file without having to read and write every piece, मतलब प्रत्येक मतलब डेटा को नहीं पढ़े अपन, तो अपन डायरेक्ट है ना जो अपन डेटा चाह रहे हैं ना वो ही अपन को मिले, वो आपका रैंडम कहलाएगा। तो we can random से अपन को बेनिफिट क्या होगा कि we can quickly यानी तेजी से सर्च कर सकते हैं, मॉडिफाई कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं इन रैंडम एक्सेस फाइल, ठीक है ना। तीसरा पॉइंट है random file access is done by manipulating the file pointer. कि ये रैंडम एक्सेस अपन कैसे कर पाएंगे, तो अपने पास जब फाइल को ओपन करेंगे तो एक फाइल पॉइंटर होगा, तो फाइल पॉइंटर के थ्रू अपन पूरा मैनिपुलेशन करेंगे कि कोई भी फाइल को खोलेंगे तो फाइल पॉइंटर ना एकदम बिगिनिंग पे रहता है, फाइल पॉइंटर को जब काम करेंगे, राइट करेंगे तो फाइल पॉइंटर है ना मिड में भी आ सकता है, लास्ट में भी हो सकता है, या किसी पर्टिकुलर पोजीशन पे जाएंगे तो फाइल पॉइंटर की एक लोकेशन हो सकती है, फिर वहीं से वो डेटा को है ना पूरा मूव करके पढ़ सकते हैं, है ना, एक्सेस कर सकते हैं। तो कोई भी अपन रेंडम फाइल ऑपरेशन करना चाहेंगे तो फाइल पॉइंटर के थ्रू करेंगे। तो फाइल पॉइंटर होता क्या है वो भी देख लो। Each file stream class contains a file pointer, कि कोई भी फाइल स्ट्रीम क्लास है वो एक फाइल पॉइंटर तो रखेगी। That is used to keep track of that current read write position within the file. तो पूरा ट्रैक रखेगी आप कौन सी पोजीशन पे हो, है ना, करंट राइट पोजीशन है, रीड पोजीशन है, सबका ट्रैकिंग रखती हो। तो when something is read from a return, read और return to a file, the reading और writing happens at the file pointers current location. कि कोई भी अपन रीड करे या कोई भी समथिंग्स है ना राइट करें तो पूरा क्या चल रहा है ये पूरा फाइल पॉइंटर पूरा ट्रेस रखेगा। अब अपन कोई भी रेंडम ऑपरेशन कैसे कर पाएंगे तो अपन को है ना इस क्वेश्चन में लिस्ट देनी है कि कौन कौन से ऐसे ऑपरेशन या मेथड है, है ना, जिनके थ्रू अपन रेंडम कर सकते हैं काम। तो सी प्लस प्लस में रेंडम फाइल ऑपरेशन करना हो तो ये सीक जी और सीक पी, सीक सी का मतलब सर्च करने से मतलब है, एक डिजायरेबल पोजीशन पे जाने से मतलब अपन को। तो सीक जी और सीक पी ये दो है ना फंक्शंस तो है ही, और एक, एक लोकेशन को पूरा डिटरमाइन करना हो तो टेल जी और टेल पी ये दो फंक्शंस है। तो टोटल अपने पास रेंडम ऑपरेशन के लिए चार है ना फंक्शंस की लिस्ट है। तो सीक जी क्या करेगा, तो move get pointer input, input का मतलब होता है ना रीड करने का जो प्रोसेस होता है, to a specified location. Seek P क्या करेगा, मूव का मतलब होता है कि जाएगा है ना, कि कौन सी लोकेशन पे जाएगा वो देखो। पुट पॉइंटर आउटपुट के लिए टू ए स्पेसिफाइड लोकेशन। तो सीक पी यानी आउटपुट और सीक जी इनपुट, दोनों के अलग अलग मोड है। इनका मतलब होता है फाइल से पढ़े और राइट फाइल के अंदर लिखे, पुट करना मतलब। Tail G give a current position of the get pointer और tail P gives the current position of put pointer. तो ये पोजीशन को इंडिकेट करेगा टेल जी और टेल पी, और सीक जी और सीक पी, ये इनपुट एंड आउटपुट वो उस लोकेशन को स्पेसिफाइड करेगा। कैसे यूज करे, तो सीक जी है ना, ये एक वो हो गया फंक्शंस हो गया। ऑफ सेट मतलब पढ़ने के लिए, ऑफ सेट का होता है कितने बाइट का मूवमेंट करोगे, और लोकेशन होता है ना कि कोई भी फाइल होती है तो एक तो ये जीरो पोजीशन है, वन है ना, एक आपकी मिडिल पोजीशन है, तो करंट पोजीशन है, मिड मिडिल पोजीशन है, है ना, एंड ऑफ पोजीशन है। तो ये एक रेफरेंस पोजीशन होती है। सीक पी में भी वही ऑप्शन है और सीक जी में भी वही ऑप्शन है। तो seek P and seek seek G and seek P functions take two parameter, यानी दो पैरामीटर लेता है, पहला पैरामीटर दूसरा parameter. The first parameter is an offset that determine how many byte to move the file pointer. कि आपको जैसे मान लो 500 बाइट को ऑफ रखना है, इसके बाद से पढ़ना है, तो ये ऑफसेट पोजीशन हो जाएगी। तो backward direction, forward direction, current से यानी आगे पीछे कैसे भी चल सकते हैं अपन। The second parameter is is an I O S input output system flag that specifies what the offset parameter should be offset off. कितना पैरामीटर आपको ऑफ रखना है ना, कितने बाइट ऑफ रखना है। तो अपन को पोजीशन के साथ में अपन जो इनपुट आउटपुट ये जो पैरामीटर है रेफरेंस पैरा पोजीशन, तो एक तो बिगिनिंग हो गया, एक करंट हो गया, एक एंड हो गया। तो एंड सबसे ई ओ एफ लास्ट वाला पोजीशन पार्ट है, बिगिनिंग एकदम B O F beginning of file कर दो। The beginning तो इंडिकेट करेगा offset is relative to the beginning of the file, default होता है। करंट होता है कि कौन सी पोजीशन पे से अपन पढ़ेंगे, तो offset is relative to the current location of the file pointer. End होता है एंड से, एंड से ना बैकवर्ड डायरेक्शन। तो तीन होती है यहाँ पे फाइल पोजीशन। तो a positive offset means move the file pointer towards, कि अगर जैसे प्लस अपन ने ट्वेंटी फिफ्टी लगा दिया तो ये करंट पोजीशन से फिफ्टी बाइट्स जंप करेगा सीधा ही, है ना। End the file. Where negative offset ये हो गया टुवार्ड्स, ये हो गया towards the pointer towards the beginning of the file, कि अपन को जैसे ये एंड ऑफ से बिगिनिंग की ओर चलेगा या बिगिनिंग से एंड की ओर चलेगा। तो forward direction, backward direction, positive negative. अब अपन इसका अगर एग्जांपल देखें तो ये देखो कैसे अप्लाई करते हैं अपन। तो अपन ने एक फाइल इन ये इनपुट मोड में फाइल को खोल रखा है, I F stream है, इनपुट फाइल स्ट्रीम। तो ये I N F एक ऑब्जेक्ट हो गया फाइल का, है ना। ये फाइल का नाम हो गया, ये फाइल का नाम हो गया, और ये है ना एक I N F इसका ऑब्जेक्ट हो गया। तो अपन ने सीक जी कमांड को यूज किया तो 14 है ना, ये करंट पोजीशन है 14 बाइट, और ये करंट पोजीशन, करंट पोजीशन से लेगा तो मूव फॉरवर्ड 14 बाइट्स। अपन ने नेक्स्ट माइनस का यूज किया तो बैकवर्ड डायरेक्शन है, पीछे की ओर चलेगा ये, है ना। मैंने यहाँ पे 24 है तो ये इस पोजीशन पे आ जाएगा पॉइंटर, ठीक है, माइनस ट्वेंटी एट, तो ये एंड से पीछे की ओर चलेगा, before end of the file. फिर ऐसे अपन और भी देखें तो ये अपना ना ये बिगिनिंग, ये एकदम बिगिनिंग को इंडिकेट करेगा और ये फाइल का एंड, एंड पोजीशन को इंडिकेट करेगा। ये वाला जो ऑपरेशन है, I N F एक ऑब्जेक्ट हो गया, सी, सीक जी और यहाँ पे सीक पी, सीक जी दोनों ना अपन ने जीरो जीरो यहाँ पे बिगिनिंग और एंडिंग, तो जीरो बाइट मूव करेगा एकदम, ये ऑफसेट पोजीशन होती है ये वाली। तो इस तरह से अपन है ना ये इन कमा इसको क्वेश्चंस को पूरा याद रख सकते हैं।
तो आज की क्लास को मैं यहीं पे एंड करूँगा। Thank you.